इस वक्त हम मौजूद है आजमनगर प्रखंड के बलतर गांव में। इधर से भी दिखाते हैं, ये जो है पूरा उप स्वास्थ्य केंद्र बना हुआ है। जरा रूम वगैरह भी चेक करते हैं हम। यहाँ पे डॉक्टर आता है,
कभी कभी नर्स भी आता है एक ठो, और कभी महीना में पंद्रह दिन में आता है।
हम्म पूरा देखिए अंदर पूरा जो है कचरा कचरा भरा पड़ा है। देखिए टेबल वेबल कुछ नहीं है, नथिंग।
खाली शक्ल दिखा के बस चल गया।
शक्ल दिखा दे। अच्छा कैसी है देखने में?
हाँ ठीक है।
आप लोग जो शक्ल देखे हैं तो अच्छी है या नहीं?
हाँ हाँ ठीक। हाँ हाँ ये।
अच्छी है। लोग यहाँ से जाते हैं आठ किलोमीटर दूरी तय करके, जबकि आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ उप स्वास्थ्य केंद्र है। जैसा कि आप देख रहे हैं इस वक्त हम मौजूद है आजमनगर प्रखंड के बलतर गांव में, और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ एक उप स्वास्थ्य केंद्र बना है। यानी जैसा कि आपको पता होगा बिहार सरकार हर हर पंचायत में एक एक उप स्वास्थ्य केंद्र बनाया था, उसके तहत ये भी एक उप स्वास्थ्य केंद्र ये बलतर गांव में बना हुआ है। लेकिन ये तो पूरी तरह से बना हुआ है और कहीं कहीं ऐसा है कि खंडर पड़ा हुआ है और पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है। लेकिन जब ये बना हुआ है लेकिन इसमें डॉक्टर नहीं आता। लोगों का कहना है, यहाँ पे जो हमारे साथ लोग हैं उनका कहना, ये यहीं के लोग हैं और इन लोगों का कहना है कि जो है यहाँ पे जो डॉक्टर आता है वो हफ्ते में एक बार या तो पंद्रह दिन में एक बार या महीना दिन में एक बार आते हैं। तो यहाँ से यहाँ के लोगों के बारे में राय जानेंगे और पूछेंगे भी कब आता है डॉक्टर और क्या-क्या इन लोगों को सुविधा मिलती है। लेकिन उससे पहले एक चीज़ और दिखा देंगे कि यहाँ ये जो लिखा हुआ है उप स्वास्थ्य केंद्र बलतर, तो इसका जो है शिलान्यास किया है माननीय विधायक श्री विनोद कुमार सिंह, आप देख सकते हैं शिलान्यास किया गया है। और नौ ग्यारह दो हज़ार नौ ग्यारह दो हज़ार ग्यारह को ये बना था। इसका ये जो बना था नौ ग्यारह यानी दो हज़ार ग्यारह में बना था, ठीक है। लेकिन अभी तक जो है बन के कंप्लीट हो गया। आप देखिए देख सकते हैं पूरा बंद पड़ा है, रूम भी ऐसे ही बंद पड़ा है। आ, हाँ, और टॉयलेट बाथरूम का क्या हाल है तो वो तो कह नहीं सकते हैं, लेकिन अंदर लोग क्या हुआ तो देख नहीं पा रहे हैं, इसलिए बताएंगे। लेकिन सबसे पहले इधर खिड़की खुला हुआ है, यहाँ से देख सकते हैं कि हाँ क्या स्थिति है, दिखाइए ज़रा, हम देखते हैं। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है टेबल, एक दो कुर्सी, बस इतना ही लगा हुआ है और कोई सारा इक्विपमेंट है नहीं। और बाथरूम ऐसे गंदा पड़ा हुआ है, साफ सफाई का है नहीं। इधर से भी दिखाते हैं, ये जो है पूरा उप स्वास्थ्य केंद्र बना हुआ है। जरा रूम वगैरह भी चेक करते हैं हम। देखिए पूरा, देखिए अंदर पूरा जो है कचरा कचरा भरा पड़ा है। देखिए टेबल वेबल कुछ नहीं है, नथिंग, सिर्फ बन के ऐसे रेडी है। और दिखाइए जरा कितना कचरा भरा पड़ा है, आगे पूरा कचरा भरा पड़ा है। और इसके सामने जस्ट इधर है जो है पंचायत भवन भी बना हुआ है और जो है इस पे काम वगैरह नहीं चलता है। तो आइए लोगों से हम इनके बारे में जानते हैं कि यहाँ डॉक्टर आता है या आता है या नहीं आता है।
तो उधर तो राखी सा सारा
आ, बोलिए तो।
यहाँ
आइए आइए, आप लोग भी आइए, बोलिए ना, नहीं बोलिएगा तो कैसे होगा, काम नहीं ना होगा।
जो है कभी कभी आता है पंद्रह दिन में महीना में, कभी कभी नर्सरी आता है एक ठो, और कभी महीना में पंद्रह दिन में आता है।
अच्छा, डॉक्टर यहाँ पे डॉक्टर आता है? हम्म हम्म क्या क्या दवाई देता है?
तो उसमें वही देता है कभी इसका वही डिलीवरी वाला का, और कभी जो है बच्चे सबका, हाँ
बच्चे लोगों का। आ, आ, और कुछ नहीं?
बच्चे लोगों का देता है और कुछ नहीं देता है।
हम्म अच्छा, कोई कोई बढ़िया से क्लियर बताइए ना, क्लियर करके बताइए। आप लोग यहीं के हैं? क्या नाम हुआ है आपका?
हाँ, हम लोग यहीं के। मेरा नाम कंचन विश्वास हुआ।
कंचन विश्वास।
जी।
यहाँ पे डॉक्टर आता है?
नहीं, डॉक्टर के बारे में तो कभी डॉक्टर हम लोग देखे नहीं है, ठीक है, लेकिन नर्स बैठती है कभी कभी, उस पर भी हफ्ता में एक आध दिन बैठता है, परमानेंट नहीं रहती है।
और क्या क्या देता है कुछ पता है? नर्स जो आती है
नहीं, मतलब जो है उनको जो आंगनबाड़ी या फिर कहीं पे अगर दवाई वितरण करने के लिए होता है तो वहाँ नहीं बैठ के यहीं पे बैठ के वितरण करती है, ठीक है। और जी जी।
हम्म दवाई वितरण करती है, पोलियो वगैरह का भी?
हाँ, पोलियो नहीं, पोलियो का तो नहीं देखे हैं।
अच्छा, बस मतलब ऐसे ही आती है और जो दवाई होता है डिलीवरी वगैरह का वैसे भी देती है, और इसके अलावा कुछ नहीं।
जी। जी जी। नहीं।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पे जो है उप स्वास्थ्य केंद्र बना दिया है, लेकिन परमानेंट डॉक्टर नहीं है और डॉक्टर आता भी नहीं है। और इन लोगों का कहना है कि कभी कभी जो है एक नर्स आती है आजमनगर से या कहाँ से आती है तो पता नहीं है,
हफ्ता में पंद्रह दिन में आता है।
हफ्ता पंद्रह दिन में आता है, वो भी जो है कुछ आती है और बैठ के शाम तक चला जाती है, मतलब कुछ बता देता है या फिर पोलियो वगैरह का या जो भी कुछ होता है थोड़ा सा दे देता है, उसके बाद चला जाता है। तो और क्या कहना चाहेंगे आप इसके बारे में?
इसके बारे में वही डॉक्टर चाहिए, दवा
हम लोग यही कहना है जब डॉक्टर हमेशा उपलब्ध रहे, जो ग्रामीणों को कोई दिक्कत हो तो सुविधा मिले।
सुविधा मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए?
हाँ, बस हम लोग ग्रामीण
सरकार से आप ये सब जो खंडर की तरह पड़ा हुआ रहता है तो सरकार से आपका क्या कहना है?
उसको भी देखभाल सरकार करे।
हम्म
सरकार देखभाल करेगा, इसके लिए सुविधा चाहिए हम लोग को कि कैसे क्या करना पड़ेगा, नहीं पर करना पड़ेगा।
हम्म और सबसे खास बात देखिए कि इस उप स्वास्थ्य केंद्र के बगल में इधर आप देख सकते हैं बड़ा सा भवन दिखाई देगा आपको, और ये है आपका जो पंचायत भवन है, जिसको गांव के लोग मिनी ब्लॉक कहते हैं, ठीक है, ये लेकिन ये है पंचायत भवन।
मिनी ब्लॉक
यहाँ पे आरटीपीएस का भी केंद्र बना हुआ है, लेकिन काम तो होता नहीं होगा यहाँ पे भी।
नहीं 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 नहीं, यहाँ भी काम नहीं होता है।
देखिए बगल में पंचायत भवन है जिसको मिनी ब्लॉक कहते हैं, आरटीपीएस बना हुआ है, वहाँ पे भी काम नहीं होता है, और ना उप उप स्वास्थ्य केंद्र में डॉक्टर बैठता है और ना ही ये मतलब जो है लोगों को दवाई मिलता है। अच्छा, दवाई मिलता है
नहीं नहीं,
नहीं मिलता है।
तो क्या करने नर्स आती है?
वही पोलियो वोलियो का डिलीवरी के हाँ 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 बस हाँ
सिर्फ खाली फॉर्मेलिटी निभाने के लिए आती है, दिखाने के लिए
आता है और चला जाता है,
चला जाता है,
हाँ, कुछ नहीं होता है,
कुछ देता है कुछ।
आता है यहाँ बैठ के नाश्ता पानी करता है और चला जाता है।
और चला जाता है बस।
खाली ये दिखा के, के चले जाता है, खाली शक्ल दिखा के बस चल गया।
क्या शक्ल दिखा दें? अच्छा, कैसी है देखने में?
हाँ ठीक है, हाँ हाँ ठीक, हाँ हाँ ये।
आप लोग जो शक्ल देखे हैं तो अच्छी है या नहीं? अच्छी है। हाँ, देखिए नर्स जो आती है अपना शक्ल दिखा के चली जाती है, और यहाँ जो है कोई दवाई वगैरह कुछ नहीं, सिर्फ पत, पता नहीं क्या करती है, गांव के जो लोग हैं उन, उनको भी समझ में नहीं आता कि नर्स आती है तो करती क्या है, है कि नहीं है, और दवाई ववाई भी नहीं मिलती है।
इसके लिए सुविधा चाहिए, इसके लिए सुविधा चाहिए कि कैसे आता है।
अच्छा, डॉक्टर बैठना चाहिए।
हाँ, हाँ, बस डॉक्टर बनना दे, दवा ववा हर चीज़ जो करना।
हाँ, डॉक्टर बैठना चाहिए।
डॉक्टर बैठने से आ, क्या आपको क्या फ़ायदा मिलेगा? डॉक्टर बगल में तो हॉस्पिटल और भी होगा।
जब डॉक्टर आएगा दवा ववा देगा तो उसके लिए फायदा
आजमनगर है।
अच्छा, यहाँ से हॉस्पिटल आप लोग का कितना दूरी पड़ता है?
आज मगर पड़ता है।
आजमनगर।
हाँ
देखिए यहाँ से, कितना दूरी होगा?
हाँ
आठ किलोमीटर। यहाँ से इस गांव से आजमनगर में हॉस्पिटल है, वहाँ पे भी उप स्वास्थ्य केंद्र ही है, लेकिन वहाँ लोग यहाँ से जाते हैं आठ किलोमीटर दूरी तय करके, जबकि आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ उप स्वास्थ्य केंद्र है, लेकिन डॉक्टर नहीं आने के कारण लोग लोगों को आधा घंटा का दूरी तय करके जाना पड़ता है। ये सरकार को इस सब पे बहुत ध्यान देना चाहिए। और जो है ये आ, एक बात और बता दें कि ऐसे ही पंचायत भवन में जितने भी उप स्वास्थ्य केंद्र बने हैं सभी जो है कहीं खंडर पड़ा हुआ है तो कहीं पे डॉक्टर नहीं आते हैं, तो इस तरह का पूरा एकदम बे, बेहाल स्थिति है बिहार में। बिहार सरकार को इस सब पे ध्यान देना चाहिए। और जो है खास बात है कि कुछ जो ऐसे, अच्छा एक बात आप लोग जानते हैं कि फैमिली प्लानिंग के लिए जो है स्वास्थ्य मंत्री टिप्स देते हैं, टोल फ्री नंबर जारी किए हैं कि फैमिली प्लानिंग के लिए आप टोल फ्री नंबर पे कॉल कीजिए, टिप्स बताएगा कि आपको कैसे बच्चा पैदा करना है, नहीं करना है, कितना बच्चा पैदा करना है, ये सब टिप्स देंगे।
नहीं वो अपन नहीं पाएंगे भैया, हम लोग लेकर पता नहीं।
यहाँ जब डॉक्टर डॉक्टर जब अबे नहीं करेगा तो आदमी का जागरूक कैसे होगा?
तो हाँ हाँ, मतलब मेरा कहने का मेरा सवाल ये है कि उसके टिप्स देने के लिए टोल फ्री नंबर जारी किया है, लेकिन दवाई के लिए उप स्वास्थ्य केंद्र में डॉक्टर नहीं बैठा है।
है? डॉक्टर बैठेगा तभी ना टोल फ्री नंबर सबको मालूम होगा कि टोल फ्री नंबर लिखा हुआ भी रहेगा, उसके लिए जानकारी होगा, फैमिली प्लान कैसे होगा।
हाँ, हम्म,
डॉक्टर बैठेगा, एनएम बैठेगा तभी ना जानेगा सब कोई।
जी जी बिल्कुल वही बात है ना कि डॉक्टर बैठबे नहीं करेगा तो लोगों को क्या जागरूक है।
तो हम लोग को क्या जानकारी होगा?
अगर कहीं अगर मान के चलते किसी को इमरजेंसी हो गया है, डिलीवरी पेशेंट हो गया, तो कहाँ जाएगी?
तो सलमारी चाहे भगना पड़ता है।
सालमारी आजमनगर।
तो इतना इतना
अगर बड़ा हॉस्पिटल जाने के लिए भी अगर हम लोग यहाँ से दस किलोमीटर दूर आजमनगर जाना पड़ेगा तो बेज बेज में रेलवे ये है, पुल है, उसके नीचे से बहुत बड़ा पानी भरा होता है, जो कि एम्बुलेंस ना टेम्पू जाने का व्यवस्था है,
हम्म, अच्छा, रास्ता भी खत्म है।
रास्ता भी खत्म है। इतना रास्ता है कि वहाँ पे पुल के नीचे से जाने का रास्ता बंद है।
ओ, देखिए नीतीश कुमार जी, अगर आप सुन रहे हैं ना तो जरा इन सब पर भी ध्यान दीजिएगा। एक तो आपका जो है स्वास्थ्य केंद्र बर्बाद है और दूसरा रास्ता भी बर्बाद है, तो जरा इन सब पे ध्यान दीजिएगा। और आपका जो है ना पूरा तंत्र और अफसरशाही वाला सिस्टम पूरा भ्रष्टाचार में डूबा हुआ है। क्या सही बात है कि नहीं है?
यहाँ से बस जस्ट बगल में पंचायत भवन है, पंचायत भवन में कोई कार्य नहीं होता है, यानी कि महीना में एक बार सिर्फ खोला खोलता क्या बोलते हैं उसको, आरटीपी आरटीपीएस तो बंद रहता ही है।
हाँ, आरटीपीएस
दूसरा बात है कि आम सभा होता है, आम सभा एक बार होके ताला जो लगा हुआ रहता है तो लगा हुआ रहता है।
ये कौन पंचायत में पड़ता है?
ये बगौरा पंचायत हुआ।
बगोड़ा पंचायत में पड़ता है बलतर गांव। अच्छा, आजमनगर, आजमनगर तो प्रखंड बगोड़ा, बगोड़ा पंचायत के अंतर्गत आता है ना। हम्म, तो अच्छा, क्या आपको क्या लगता है कि डॉक्टर आना चाहिए?
डॉक्टर आना चाहिए, जाने का व्यवस्था नहीं है बड़ा हॉस्पिटल
आना चाहिए हम लोग।
हम्म, अच्छा, बड़ा हॉस्पिटल आजमनगर जाना पड़ता है या तो बारसोई या सालमारी।
पीएचसी आजमनगर जाने के लिए। बारसोई
हाँ।
जाने का रात को व्यवस्था नहीं होता है, पुल के नीचे में पानी भरा हुआ रहता है, चार चक्का जाने का रास्ता नहीं होता है।
हम्म,
लास्ट में।
हम लोग को सुविधा चाहिए।
किसी का इमरजेंसी हुआ तो जा नहीं पाएगा, नहीं पाएगा।
अच्छा, इमरजेंसी में जाने पाएगा क्यों?
तो यह पानी भरा हुआ है, रोड खराब
पानी है ना उसमें, पानी है भरा हुआ।
अच्छा, रो, रोडवा भी खराब है पूरा।
है।
हाँ, रोडवा सब हर चीज़ खराब है।
अच्छा अच्छा, एक तो रोड खराब है, इमरजेंसी में कहीं जा नहीं सकते हैं, और बगल में देखिए उप स्वास्थ्य केंद्र बना है, वो भी चल नहीं रहा है, और डॉक्टर परमानेंट है नहीं, और जो नर्स है तो कभी कभार आती है, क्या सुझाव देगी महिलाओं को और क्या दवाई देगी लोगों को? कुछ नहीं तो क्या फ़ायदा है ऐसे स्वास्थ्य केंद्र का। लोगों का भी कहना ठीक है, सरकार को इस पर विचार विमर्श करना चाहिए। और ऐसे ही रिपोर्ट के लिए आप लोग बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए Sach Bihar. मैं हूं मोहम्मद आज़ाद आलम।